एक अच्छी पत पर जाकर बिढ़ जाएगा अगर आप जिसका भचन कर रहे हो उसको दिल से कर लिया तो उसी में राम उसी में अपन स्वयम हम स्वयम अगर मंदिर तक नहीं जा सकते है हम कई बुजुर्ग बुजुर्ग माताओं से कहते हैं माताओं कहते हैं गुरुजी खरीर से चला नहीं जाता तो सब्सक्राइब और मंदिर भी दूर पड़ता है। तो हम करें तो करें गया। एक बेहन रोज पत्र लिखती है। आज भी पत्र आया होगा आप पड़ाई पाई। कि वो उस पत्र में लिखती है कि गुरुजी हम जिस गाउं में रहते हैं उस गाउं में हम संकर जी के मंदिर जाते हैं उस गाउं में हम शिव जी के कि आप लिखकर बेजो मुझे थोड़ा सा लिखिये में इसको देखता हूं जरूर जरूर मैं करता हूं जरूर करो आज कथा के बाद में दस मिनिट आपका और हमारा ही साली ठीक है अब हम कहां जा अब मेरा उस बेहन से निवेदन है अब दाग घर एक होता है बोलो सही है उस डाग घर के जो डब्बे होते हैं लाल कलर के इत्ते बड़े बड़े वो जगा जगा टंगे होते हैं चिठी उसमें डाल दो तुमने डाग घर में जाके चिठी नहीं डाली है तुमने चिठी उस डब्बे में डाली चिठी तुमने जालना भेजी डब्बे में डाली थी गई की नहीं गई अरे बोलो तो जंके, गई ना थोड़ा पहुचने में समय लगा, डाग घर डारेक्ट जाते, चिठी देते तो जल्दी पहुच जाती, पर तुमने वो डबे में डाली, तो थोड़ा पहुचने में समय लगा, अगर डाग घर बंद है, तो निवेदन है, बेलपत्री का पेड वो डबा है, जिसमें डाग घर अगर बंद है, तुम डाग घर नहीं जा सकते, डाग घर में ताला लगा हुआ है, और चिठी तुमको जानना तक पहुचाना है, अगर तुमें तुम्हें तुमारे जल्द को महादेव तक पहुचाना है, तो तुम चाहे पीपल का जो हो चाहे बेलपत्री का ब्रक्ष हो चाहे जो ब्रक्ष हो उसमें तुम उस परमात्मा को याद करो और दिल से कहो मेरा शंभू मेरा शंकर पीपल के नीचे जल चड़ाना तो कहना पिपलेश्वर महा देओ बढ़ के नीचे जल चड़ाना तो बटकेश्वर महा देओ यहां जल चड़ाओगे, मेरा शंकर उसको सिकार कर लेगा, भले तुम दाग घर जाओ, उनको सोचना चाहिए, कि कम से कम सनातनी जागा है, मंदिर तक तो आ रहा है, और तुम उसमें भी कलेश करो, तो मेरा निवेदन है, तुमारे घर के पास में तुम जहां, और मेरी ना देना और पाफ इस पानिमे मैं हो गया मेरा शंकर थांडता अगर मंदिर मे तुमंहें जाने से मना ना करें तो मंदिर जाओ, बरे वान लए जाओ, शिवा ले जाओ रागर म trivial मना कर दें तो फिर अपना भग्वान की भक्ति, जहां वेट कर करोगे, तो से करे रिः चीटी मंदिर जाती है जिंगोर जुमा अरे बोलो तो जमके हीरन हाती जरा विचार करी है श्रीमत भागवत पड़िया आप लोग में सुनी है भागवत में सुना होगा तो भागवत में हाती के पाउं को मगर पकड़ लिया